हेलो प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ आप स्वस्थ हैं। और देखिए, ये है आपकी इंग्लिश वर्कशीट नंबर 69 जो आज आपको 24 दिसंबर 2020 को करनी है। बेटा, ये आपकी बुक का चैप्टर है The last leaf. जैसा कि नाम से पता चल रहा है, लास्ट लीफ, कितनी बड़ी इंपॉर्टेंस है उस आखिरी पत्ते की। तो देखिए बेटा, ये जो The last leaf चैप्टर है ये आपकी बुक से लिया गया और आपका लास्ट लीफ जो चैप्टर है बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइफ में बहुत कुछ सिखाने वाला है। और आज इसमें लगभग पूरे चैप्टर को भी कवर करने की कोशिश की गई है, तो आप ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहले देखिए इसके जो मेन करेक्टर्स हैं, इसके मेन करेक्टर्स हैं दो फ्रेंड्स, जैसे आप फ्रेंड्स होते हैं, और कितनी अच्छी मित्रता है उन दोनों में। ये दो फ्रेंड्स हैं स्यू और जॉन्सी। आपको चैप्टर की समरी दी गई है और आंसर करने हमने क्वेश्चंस, इसमें ऑलमोस्ट सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया गया है। थोड़ी बहुत लेंथी है, समझना है हमें, लेकिन बहुत अच्छी है, कंप्लीट है चैप्टर इसी में। तो देखिए ये दो जो फ्रेंड्स हैं Sue and Johnsy, they live together in small flat. ये स्ट्रगलिंग आर्टिस्ट हैं, यंग आर्टिस्ट हैं ये दोनों। ये दोनों एक साथ रहते हैं in a small flat situated on the third storey of an old house, एक पुराने घर की तीसरी मंजिल। John Johnsy falls seriously ill in November. Johnsy बीमार हो जाती है नवंबर के महीने में बहुत ज़्यादा। She has pneumonia. Sue gets worried about her and sends for the doctor. The doctor gives medicine, tells Sue that Johnsy has lost to will, lost the will to live until she shows a will to recover. Medicine will not help her. बेटा जैसा कि आपको पता है कि अगर किसी की इच्छा नहीं होगी तो दवाइयाँ भी काम नहीं करती। तो स्यू को डॉक्टर ने बताया कि जॉन्सी ने कहीं ना कहीं अपने जीने की इच्छा को छोड़ दिया है और वो रिकवर तब तक नहीं कर पाएगी जब तक वो अपने पॉजिटिव, जब अपनी थिंकिंग को, अपनी विल पावर को स्ट्रांग नहीं करेगी। उसने अपनी विल पावर खो दी है। Sue tries her best to cheer up Johnsy. Sue try करती है उसको हंसाने की, उसका मूड बदलने की, डाइवर्ट करने की। She talks about clothes, वो कपड़ों की बातें करती है, फैशन की बातें करती है। Brings her drawing board into Johnsy's room and start whistling while painting. अपना बोर्ड जो है वो जॉन्सी के रूम में ले आती है क्योंकि वो आर्टिस्ट है, ड्राइंग बोर्ड ले आती है कि उसका ध्यान आर्ट की तरफ जाएगा। विस्लिंग करते हुए, सीटी बजाते हुए पेंटिंग करना शुरू कर देती है। But Johnsy keeps looking at an ivy keeper creeper outside on the wall. लेकिन जॉन्सी क्या है, जॉन्सी फिर भी बाहर देख रही है, आईवी क्रीपर है, उस आईवी क्रीपर को लगातार देखती जा रही है जो खिड़की से दिखाई देता है।
उसके बाद बेटा क्या होता है कि आईवी क्रीपर, क्रीपर क्या है, बेल होती है, एक पौधे की बेल है आईवी। वो बेल को देखती जा रही है और बेल का जो पत्ता है उस पत्ते को गिरते हुए कि वो कौन सा पत्ता, आज एक पत्ता कम हो गया, दो पत्ते कम हो गए, उसने पत्ते काउंट करने शुरू कर दिए थे। It is shedding the its leaf because it is autumn. वो अपने पत्ते गिरा रहा था, क्यों? क्योंकि ऑटम था, पतझड़ का मौसम था। Johnsy is counting backward from twelve onwards. तो बेटा वो बारह से पीछे गिनती गिनती जा रही है, बारह ग्यारह इस तरह से। स्यू आस्क द रीज़न. वो स्यू से कहती है अरे कारण क्या है ये तो बताओ, ये क्या कर रही हो। Johnsy tells her that she would die with the falling of the last leaf. तो जॉन्सी उस स्यू को बताती है कि वो जो है मर जाएगी जैसे ही इसका आखिरी पत्ता गिर जाएगा। It would happen in three days. और वो काउंटिंग कर रही थी बारह से और वो कहती है कि अब बस तीन दिन बचे हैं मेरे पास, last three leaves most probably उसमें होंगी। Sue calls it nonsense. उसको कहती है क्या बातें कर रही हो, ये बेवकूफ़ों वाली बातें, नॉनसेंस, कोई सेंस नहीं है इस बात का, ये क्या रिलेट करने की बात है, क्या किसी पत्ते से हमारी लाइफ थोड़ा रिलेटेड है। She also assures Johnsy that she would be all right soon. उसको कहती है नहीं तुम ठीक हो जाओगी, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी जल्दी से। But it has no effect on Johnsy. लेकिन इस बात का कोई असर नहीं होता जॉन्सी पे। Sue makes Johnsy promise not to look out of window. अब स्यू क्या कहती है, स्यू कहती है कि नहीं अब तुम विंडो से बाहर नहीं देखोगी। वो जॉन्सी को मना कर देती है विंडो से बाहर देखने के लिए। Till she finishes her painting, कि जब तक मैं ये पेंटिंग फिनिश नहीं करूँगी तब तक तुम बाहर नहीं देखोगी। Sue goes downstairs to call Behrman, an old painter who lives on the ground floor in the same building. अब वो पेंटिंग को छोड़ के फटाफट नीचे अपने ग्राउंड फ्लोर पे जहाँ बेहरमैन, मिस्टर बेहरमैन रहते थे, जो एक ओल्ड पेंटर हैं, उनके पास जाती है, उनको सारी बात बताती है। वो सेम बिल्डिंग में ही रहते हैं। He has a dream that one day he would paint a masterpiece. अब वो जो हैं वो एक ऐसे आर्टिस्ट थे जो उनके एक सपना था कि वो एक दिन अपना मास्टरपीस बनाएँगे। But he has had no success so far. लेकिन अभी तक वो सक्सेस नहीं मिल पाया उनको, एक कोई ऐसा यूनिक आइडिया नहीं मिला था। Sue tells Behrman about Johnsy strange fancy. तो स्यू उसके बाद बताती है बेहरमैन को जो उसका ये एक फैंसी है, जो ये उसका अपना ही एक कुछ बनाया हुआ एक ऐसा उसका इल्यूजन है, उसका भ्रम है। Both he and Sue go to Johnsy's room. Johnsy is sleeping. वो दोनों जॉन्सी के रूम में जाते हैं, वो सो रही होती है। They see that ivy creeper has only one leaf left on it. और वो देखते हैं कि सिर्फ एक ही पत्ता बचा है आईवी क्रीपर पे। It is raining, और बारिश आ रही थी। It seems that the last leaf can fall any time. और वो गेस कर लेते हैं कि ये लास्ट लीफ किसी भी मोमेंट पे गिर सकती है।
Johnsy wakes up from her sleep. Johnsy उठ जाती है। She looks out of the window. She looks at the last the last leaf. वो उठती है, वो बाहर विंडो से फिर से देखती है वो last leaf. She asks Sue to look at it. Sue को कहती है कि इसको देखो। It is green and healthy. वो कह रही है देखो ये तो हरी भरी है और ये स्वस्थ है। Johnsy looks at the leaf every hour. और जॉन्सी हर घंटे उस लीफ को देख रही थी। But it does not fall even in the stormy evening. और फिर उसके बाद उसने देखा कि तूफानी शाम थी तब भी वो पत्ता नहीं गिरा। This revives a will to live in Johnsy. और इस चीज़ से क्या हुआ, जॉन्सी को भी लगा कि जिस तरह से ये हरा भरा पत्ता हो सकता है, इस पेड़ पे हरा भरा पत्ता आ गया, स्वस्थ पत्ता आ गया, तो मैं भी अब, मैं भी जी सकती हूँ, मैं भी। तो फिर क्या होता है, she apologizes to to Sue for not cooperating. वो उसको सॉरी फील करती है स्यू को कि मैंने आपकी बात नहीं मानी, मैंने आपके साथ कॉपरेट नहीं किया। Next morning Sue tells Johnsy about Behrman. और नेक्स्ट मॉर्निंग स्यू बताती है जॉन्सी को बहरमैन के बारे में। Behrman was ill for only two days, और वो दो दिन से बीमार थे। The guard finds him on his bed, और गार्ड को वो उनके बेड पे मिले। His clothes shoes were wet, उनके जो क्लोथ्स थे, उनके जो कपड़े, उनके शूज़ सब गीले थे। He was shivering in the stormy night, और वो जो स्टॉर्मी नाइट थी उसमें शिवर कर रहे थे, उसमें वो कांप रहे थे। He had caught pneumonia and died. He must be painting during the rain. जब रेन हो रही थी तो हो सकता है वो उस समय में पेंट कर रहे थे ना बेटा, तो वो गीले हो गए, लेकिन वो अब गीले होने के बाद वो कांपने लगे और उन्हें निमोनिया हो गया, वो मर गए। Sue asked Johnsy why the leaf did not flutter. अब स्यू कहती है कि ये जॉन्सी ये हिल क्यों नहीं रही है, पत्ता ये हिलता क्यों नहीं है। She tells her that the last leaf was Behrman's masterpiece. वो बोलती है कि ये जो लास्ट लीफ है ये बहरमैन का मास्टरपीस है। He painted it the night the last leaf fell, और उन्होंने उसी रात इसको पेंट किया जिस रात वो लास्ट लीफ गिरी। अब देखिए बेटा हमारे क्वेश्चंस हैं, तो क्वेश्चंस पहले हम डिस्कस करते हैं और देन उसके आंसर्स के साथ क्वेश्चन आपको बताऊंगी। तो देखिए, why was Johnsy's condition not improving? तो वाई वाज जॉन्सीज, जॉन्सी की कंडीशन क्यों नहीं इम्प्रूव कर रही थी? Johnsy's condition was not improving because she had the illusion that she would die with the falling of last leaf. तो ये है कि उसकी क्यों नहीं कंडीशन ठीक हो रही थी, उसके नेगेटिव एटीट्यूड की वजह से। How did Sue try to cheer up Johnsy? Sue कैसे उसको चीयर अप करने की कोशिश करती है? By talking about the clothes, fashion etcetera, by bringing the drawing board in her room and whistling while the painting. ये सारा है इसमें। Sue call, why did Sue call Behrman? अब स्यू बहरमैन को क्यों बुलाती है, उन्हें बताती है सारी कंडीशन और उनको रिक्वेस्ट करती है, इंसिस्ट करती है कि वो एक लीफ बनाए। How can you say that it was Behrman who painted the leaf? क्योंकि बहरमैन जो थे वो जिस दिन लास्ट लीफ गिरी है उस दिन वो गीले थे, ड्रेंच थे, वो आ, उनको गार्ड को मिले, वो गीले थे और सेम नाइट जो है वो फिर उसके बाद वो बीमार हो गए। What was Johnsy is counting why? और सिर्फ बहरमैन ही थे जिनको इस कंडीशन के बारे में पता था, सीयू और बहरमैन को पता था कि इस तरह से जो लीफ है उससे कनेक्ट कर रही है जॉन्सी अपनी लाइफ को। तो he was actually Behrman made the leaf. What was Johnsy counting, Johnsy counting why? Johnsy क्या काउंट कर रही थी? Johnsy was counting the leaves on ivy creeper. Then what was Behrman's dream? Behrman की ड्रीम क्या थी? टू मेक अ मास्टरपीस, और वो ट्रू हो गई। यस, बिल्कुल ट्रू हुई। उन्होंने एक लाइफ को सेव किया अपने मास्टरपीस से। How did Sue feel when she saw the last leaf on the tree? Sue को कैसा लगा था? स्यू को बहुत बुरा लगा था और वो डर गई थी कि ये जो लास्ट लीफ है और ये लास्ट लीफ से जॉन्सी ने अपनी लाइफ को कनेक्ट किया हुआ है, तो ये लास्ट लीफ, अ, इस समय क्या था कि बहुत इंपॉर्टेंट थी जॉन्सी के रिकवरी के लिए। Was Behrman a great artist or a wonderful human being? Yes, Behrman was a great artist as well as wonderful human being. उस, क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी लाइफ सेक्रीफाइस की एक, अ, लाइफ को बचाने के लिए, और इतने अच्छे आर्टिस्ट थे कि उनके बनाई हुई इस एक लीफ को एक आर्टिस्ट भी एक नहीं पहचान पाया कि वो एक रियल लीफ नहीं है, वो एक पेंटेड लीफ है। नाउ लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस है जिसमें आपको आंसर करना है बेटा 100 टू 120 वर्ड्स में। मैं आपको क्वेश्चंस और आंसर्स, यहाँ पे क्वेश्चंस हैं और मैंने आगे क्वेश्चंस के साथ ही आंसर आपको दिए हैं, क्वेश्चंस एक्सप्लेन कर रही हूँ, देन क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। More than the illness Johnsy was suffering from depression. ये हमें बताना है कि जॉन्सी इलनेस से नहीं, बीमारी से नहीं, उससे ज़्यादा डिप्रेशन से परेशान थी। अब हमें करेक्टर स्केच देना है सीयू का जो उसकी फ्रेंड है, और फिर है स्यू की केयर, बर्मन का वर्क, जो स्यू ने केयर की, बर्मन ने जो वर्क किया, और जो विल पावर थी जॉन्सी की, किसने रिकवर करने में हेल्प की, तो तीनों ने ही हेल्प की है, वो हम देखेंगे कैसे। एंड देन विंस्टन चर्चिल जो एक ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा था attitude is a little thing that makes a big difference. Attitude जो है वो एक छोटी सी चीज़ है लेकिन बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देती है। तो ये बहुत सही है जो हमारे हमने चैप्टर में भी देखा और हम इसको अब चैप्टर के बेस पर डिस्कस करेंगे। एंड कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, जैसा कि आपको पता है, take care of yourself, keep maintaining physical distance, use mask, wash your hands regularly. And now the questions with the answer. Your first question is, Why was Johnsy Johnsie's condition not improving? Johnsy की कंडीशन इम्प्रूव क्यों नहीं हो रही थी? Johnsy's condition was not improving because she lost her willpower to live. She has made up, up her mind that she is not going to get well. उसकी will power जो उसने खो दी थी, उसने अपने दिमाग में ये ब-, बैठा लिया था कि वो ठीक नहीं होगी। She would die with the falling of the last leaf of ivy creeper, और वो मर जाएगी वो भी आईवी क्रीपर के लास्ट लीफ के साथ साथ, जैसी ही लास्ट लीफ गिरेगी वो भी मर जाएगी। How did Sue try to cheer up Johnsy? Sue ने कैसे जॉन्सी को चीयर अप करने की कोशिश की, खुश करने की कोशिश की? स्यू ट्राइड, बेटा डिड है तो देखिए ट्राई का ट्राइड हो जाता है, ये ध्यान रखना है हमेशा आपको। सेकंड फॉर्म आ गया। Sue tried to create Johnsy's interest in life by talking with her about clothes, fashion etcetera. तो उसने क्या किया, उसने उसका माइंड डाइवर्ट करने के लिए उसे कपड़ों की, फैशन आदि की बात की। She brought her drawing board in Johnsy's room, और उसने क्या किया, वो अपना ड्राइंग बोर्ड जो है वो जॉन्सी के कमरे में ले आई। वहाँ पर उसने पेंटिंग किया and started painting and whistling cheerfully to create a cheerful atmosphere to uplift Johnsy's mood. She told her that the leaves are falling because of autumn season and she would get well soon. उसने उसको रे-, कन्विंस किया कि ये तो सिर्फ ऑटम सीजन की वजह से गिर रही हैं और तुम जल्दी से ठीक हो जाओगी। Then question number 3, why did Sue call Behrman? तो स्यू ने बहरमैन को क्यों बुलाया था? तो देखिए, Sue was worried about Johnsy's condition. She called Behrman to paint a leaf on the ivory creeper to make Johnsy believe that the leaf did not fall even in storm and Johnsy could gain hope to get well soon, ताकि वापस जॉन्सी अपनी होप को, अपनी आशा को वापस जागृत कर सके, वापस पाले कि वो ठीक हो जाएगी। How can you say that it was Behrman who painted the leaf? हम ये कैसे कह सकते हैं कि बहरमैन ने ही लीफ पेंटेड, पेंट की है? यहाँ पे बेटा बी कैपिटल आएगा, सब जगह ध्यान रखा है। कोई भी नेम होता है ना तो उसको नेम हम हमेशा जो है नाउन कैपिटल, पर्टिकुलर नाउन है ये, प्रॉपर नाउन, तो बी कैपिटल होगा। When Behrman came to know about the Johnsy's, जहाँ पर भी नाम है ये टाइपिंग में थोड़ा सा हो जाता है तो आप ध्यान रखेंगे। Johnsy's believe that regarding the fall of leaves he saw the creeper and realise that the last leaf was sure to fall. जब बहरमैन ने देखा अरे ये तो, अ, रेनिंग है, अभी बारिश हो रही है और 100% ये था क्लियर कि ये जो लीफ है ये गिर जाएगी आज, तो he said nothing and went out, और वो बाहर चले गए। He decided to do something to save her life. उन्होंने उसकी लाइफ को बचाने के लिए कुछ करने के लिए सोचा। While painting the leaf on the wall he was completely drenched. अब वो जो वॉल पे जब पेंट कर रहे थे, लीफ बना रहे थे, वो पूरी तरह से भीग चुके थे। ही कॉट निमोनिया, उन्हें निमोनिया हो गया इस कारण और उनकी डेथ हो गई एंड ही डाइड।
Then a question, what was Johnsy counting, why? तो जॉन्सी क्या काउंट कर रही थी? Johnsy was emotionally disturb, she developed the belief that she would die with the fall of last leaf. Johnsy जो थी वो इमोशनली डिस्टर्ब हो चुकी थी, उसने ये बिलीव बना लिया था कि वो लास्ट लीफ के साथ ही डेथ हो जाएगी उसकी जब वो गिर गई लास्ट लीफ। तो she started counting the leaves on the ivy creeper. तो उसने क्या किया, उसने आईवी क्रीपर पर जो लीफ है वो काउंट करनी शुरू कर दी थी। What was Behrman, Behrman's dream, did it come true, how? तो बहरमैन की ड्रीम क्या थी बेटा? Very good. The Behrman had a dream, he wanted to create a painting which would be his masterpiece. हमेशा एक आर्टिस्ट का बेटा एक मास्टरपीस होता है जिससे वो अपनी पहचान बनाना चाहता है, एक यूनिक पेंटिंग, सबसे अलग, एक यूनिक आइडिया पे। तो yes, his dream came true when he painted the last leaf on the ivy creeper to keep the hopes of a young girl alive, though he had to lose his life for doing so. उस एक लीफ को बनाने के लिए उन्हें अपनी लाइफ भी खो देनी पड़ी, लेकिन फिर भी उन्होंने, यस, उन्होंने अपनी ड्रीम को अचीव किया। Then question number 3, how did Sue feel she saw the last leaf on the tree? Sue को कैसा लगा जब उसने लास्ट लीफ देखी थी ट्री पे? Sue was worried about Johnsy's Sue was worried about Johnsy's condition and thought that Johnsy would die with the falling of this last leaf. तो because she had lost her hope to live, she went to Behrman and requested him to help her to save Johnsy's life by painting a leaf on the ivy creeper. तो उसे पता था कि जो लास्ट लीफ है उससे कनेक्ट कर रही है जॉन्सी अपनी लाइफ को, तो वो बहरमैन के पास गई, उन्हें रिक्वेस्ट की और उसकी लाइफ को बचाने के लिए एक लीफ को पेंट करने को कहा। Was Behrman a wonderful great artist? और यहाँ पे बेटा और आएगा ए। अब क्योंकि उसने अपने लाइफ से जोड़ा हुआ था उसको, तो यहीं पे है कि बहरमैन ने क्या किया, बहरमैन ने उस वंडरफुल ह्यूमन बीइंग की तरह वर्क किया कि उसने अपनी लाइफ के बारे में भी नहीं सोचा और जॉन्सी को बचाने के लिए उसने अपनी लाइफ सेक्रीफाइस कर दी। तो देखिए Behrman was both a great artist, एक आर्टिस्ट भी थे, बहुत अच्छे आर्टिस्ट थे कि एक आर्टिस्ट भी नहीं पहचान पाया कि वो लीफ रियल है या वो एक पेंटेड लीफ है। ग्रेट आर्टिस्ट थे, वंडरफुल ह्यूमन बीइंग थे। He sacrificed, he sacrifice his life. तो यहाँ पे आएगा Behrman was both a great artist and a wonderful और, uh, human being. He sacrifice his own life. यहाँ पे बेटा ही He sacrificed his own life to save Johnsy. यहाँ पे डी डालेंगे sacrifice. He stayed outside in stormy weather to paint a leaf on the ivy creeper. वो स्टॉर्मी वेदर में बाहर रहे, वो आईवी क्रीपर पर उन्होंने जो पेंट किया लीफ को, ही गॉट कम्प्लीटली ड्रेंच्ड, वो पूरी तरह से गीले हो गए थे and caught pneumonia and died. He painted a leaf with such a perfection, इतनी परफेक्टली उन्होंने वो पेंट किया that even an artist Johnsy could not realise that it was a painted leaf. He made a supreme sacrifice. तो जो बेहरमैन का वर्क है वो बहुत ही अच्छा था, ग्रेट आर्टिस्ट भी थे और एक वंडरफुल ह्यूमन बीइंग भी थे। अब है बेटा टास्क थ्री, जिसमें आपको हंड्रेड टू वन ट्वेंटी वर्ड्स में करना है। तो हंड्रेड टू वन ट्वेंटी वर्ड्स में more than the illness Johnsy was suffering from depression. सिर्फ इलनेस नहीं, वो बीमारी नहीं, बीमारी से ज़्यादा वो डिप्रेशन से परेशान थी। डू यू एग्री, वाई और वाई नॉट? क्या आप उससे सहमत हैं, क्यों और क्यों नहीं? Johnsy was emotionally disturb due to some financial crisis. कुछ प्रॉब्लम्स होंगी बेटा, स्ट्रगलिंग आर्टिस्ट हैं तो बहुत सी लाइफ में प्रॉब्लम होती है, उन्हें स्ट्रगल करना पड़ता है स्टार्टिंग में, बहुत कुछ, अ, जो है तंगी होती है पैसों की भी। She got depressed and lost faith in life. तो शायद वो उस वजह से काफ़ी डिप्रेस थी, परेशान थी और उनका लाइफ से विश्वास हटता जा रहा था। She developed the belief that she would die with the fall of the last leaf on the ivy creeper. और उसने अपने मन में ये बिलीव बना लिया था, ये मान लिया था कि ये जो आईवी क्रीपर की लीव्स हैं, इसके लास्ट लीव के साथ गिरने के साथ साथ उसकी भी डेथ हो जाएगी। She started counting the leaves. In fact, she had an attack of depression. उसने लीव्स को काउंटिंग करना शुरू कर दिया था, बैकवर्ड काउंटिंग स्टार्ट कर दी थी। और एक्चुअली क्या था, उसको डिप्रेशन का एक अटैक था। She was suffering from pneumonia. The doctor said that she would not recover unless she had a wish to live. Her willingness to live could save her. अब डॉक्टर ने भी कह दिया था कि जब तक भी अपने अंदर वो ये जीने की इच्छा नहीं जागृत करेंगी तब तक ये दवाइयाँ भी असर नहीं करेंगी। तभी फिर जाकर, अ, स्यू ने बहरमैन को बताया और बहरमैन को जब उसके बारे में ये सारी कंडीशंस के बारे में पता चला तो Behrman got to know about her condition. He painted the leaf to save her. उन्होंने लीफ को पेंट किया सेव करने के लिए उसको। Eventually she developed the positive thoughts and recovered from her, her illness. और इवेंचुअली उन्होंने आखिरकार उन्होंने positive attitude, positive thoughts develop की और रिकवर किया अपने इलनेस से। Thus we can say that Johnsy was suffering more than depression, more from depression than illness. इसलिए हम कह सकते हैं कि जॉन्सी वाज सफरिंग मोर, ज़्यादा वो डिप्रेशन से परेशान थी जब इससे कि वो बीमारी से। वो बीमारी तो वो अपने विल पावर से भी बहुत जल्दी रिकवर कर सकती थी।
Next question is write a character sketch of Sue. तो बेटा स्यू का जो करेक्टर स्केच है, Sue was a young artist. एक she shared flat with Johnsy. She was a true friend of Johnsy. When Johnsy suffered from pneumonia she looked after her. उसने ही ध्यान रखा था उसका, उसके साथ रहती थी, उसकी सच्ची मित्र थी। She looked after her. She tried to change Johnsy's mood by creating cheerful atmosphere around her. She tried to make her thoughts positive by telling her that the leaves were falling due to autumn season. उसे पह-, समझाने की कोशिश कर रही थी, कन्विंस कर रही थी कि ये जो लीव्स का गिरना ही हमारी लाइफ से इसका कोई लेना देना नहीं है, ये तो ऑटम सीजन है, पतझड़ का मौसम है, उस वजह से पत्ते गिर रहे हैं। She also told her that the doctor said she would get well soon. उसने कहा कि डॉक्टर ने कहा कि तुम जल्दी से ठीक हो जाओगी। But when she felt Johnsy's health was not improving, लेकिन जब उसको लगा कि उसकी जो हेल्थ है वो इम्प्रूव नहीं कर पा रही है due to her fanciful belief, उसके ये मन घड़न जो उसकी एक बिलीव थी, एक मान जो मान रखा था उसने, she called Behrman, उसने बहरमैन को बुलाया to paint a leaf on the ivy creeper to make Johnsy believe that the leaf did not fall. और जॉन्सी को ये दिखाना, समझाना चाहते थे, ये एहसास दिलाना चाहते थे कि देखो ये जो लीफ है नहीं गिरी, तूफान में भी नहीं गिरी, so that she could gain hope to get well soon, ताकि वो वापस अपनी जीने की जो इच्छा है, अपनी जो आशा है उसको जागृत कर सके। उसके बाद देखिए बेटा, what helps Johnsy to recover? Sue care, Sue ने केयर की थी उससे वो उसने रिकवर किया, या बहरमैन के काम के कारण, या उसके will power. तो हमें ये बताना है कौन, किसने प्ले किया, किस वजह से वो कैसे ठीक हो पाई, और एग्जाम्पल्स देने हैं हमें चैप्टर में से। Without Sue's effort Johnsy would not have recovered. Sue के एफर्ट्स के बिना जॉन्सी रिकवर नहीं कर सकती थी। When Johnsy fell ill she Sue did everything for her recovery. Sue ने सब कुछ किया जो वो कर सकती थी। When she realize about the Johnsy's depression and reluctance to live, जब उसे पता चला उसके डिप्रेशन के बारे में, उसके बारे में कि वो नेगेटिव जो सोच रही है, she diverted her attention by talking about clothes. उसने कोशिश की उसकी अटेंशन को डाइवर्ट करने की, क्लोथ्स की, फैशन की बातें करके। She tried to convince, convince her that the falling leaves had nothing to do with her life. It was a natural phenomena during autumn. उसे समझाने की कोशिश की। She discussed about, about the condition of Johnsy with Behrman. उसने जो बहरमैन से उसके कंडीशन के बारे में जाकर डिस्कस किया and inspired him to paint a leaf, और उनको इंस्पायर किया कि वो एक अपनी ये लीफ जो है वो पेंट करे ताकि, और बहरमैन ने फिर फाइनली उनकी हेल्प की, painted the leaf so nicely that even Johnsy an artist could not realize, took the leaf as natural as regained her willpower to live and recovered soon.
और बहरमैन का काम काबिल तारीफ़ था कि उन्होंने इतनी अच्छी और इतनी ब्यूटीफुल और रियल नेचुरल लीफ बनाई, पेंट की, जिसे जॉन्सी एक आर्टिस्ट भी नहीं पहचान पाई कि वो एक पेंटेड लीफ है। और वो जल्दी से उसकी जो विल पावर है उसने रीगेन की और वो वापस उसकी जीने की इच्छा जागृत हुई, तो फिर वो उसने रिकवर भी किया, बीमारी से जल्दी से ठीक भी हो पाई। Thus, we can say all three factors played an important role in recovering Johnsy, but Behrman's sacrifice is the most prominent factor because he sacrificed his own life to save Johnsy. लेकिन बहरमैन का जो सेक्रीफाइस है वो सबसे बड़ा है क्योंकि उन्होंने अपनी एक, अपनी लाइफ, अपनी ज़िंदगी की भी परवाह नहीं की जॉन्सी को बचाने के लिए। Then the next question is, read the following quote by late Winston Churchill, who was British Prime Minister, जिन्होंने ये कहा था, attitude is a little thing that makes a big difference. Does this quote explain Johnsey's illness and recovery? Why or why not justify? तो बेटा एटीट्यूड एक बहुत बड़ी चीज़ है जो बहुत बड़ा डिफरेंस, एक एटीट्यूड एक छोटी सी चीज़, सिर्फ हमारा दृष्टिकोण, और वो हमें एक बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर सकती है। सोचिए उसकी लाइफ जो थी उसके एटीट्यूड पे बेस्ड थी, जहाँ वो नेगेटिव से पॉजिटिव एटीट्यूड हुआ तभी वो रिकवर कर पाई, तभी वो अपनी लाइफ को रीगेन कर पाई, वापस जिन, अपनी जो लाइफ है उसको अचीव कर पाई। तो yes, Winston Churchill's quote, attitude is lit is a little that makes a big difference. एक लिटिल थिंग है, लेकिन अगर आपका एटीट्यूड है, आपके डिटर्मिनेशन है, तो जिस तरफ आपका जिस चीज़ के लिए पॉजिटिव एटीट्यूड है आप हंड्रेड परसेंट उसे अचीव कर सकते हो। Proved right in the chapter The Last Leaf, we see Johnsy suffered from pneumonia and she formed a negative attitude towards life and connected her condition with the falling of the last leaf from ivy creeper. Because of her negative attitude, medicine stopped working and her condition started deteriorating. उसके नेगेटिव एटीट्यूड की वजह से ही जो मेडिसिन थी वो भी काम करना बंद कर गई थी और वो धीरे-धीरे क्या हो रहा था, उसकी जो हालत थी वो ख़राब होती चली जा रही थी just because of negative attitude. When Sue came to know about her condition, she went to Behrman and inspired him to paint a leaf on ivy creeper to save Johnsey's life. Behrman helped and painted a leaf on ivy creeper to change her negative attitude and make her believe that it was only her illusion or fanciful belief that she, she would die with the falling of the last leaf. When Johnsy saw the leaf didn't fell, did not fall, या ये आएगा बेटा even in the stormy weather, जब उसने देखा कि वो जो लीफ है वो स्टॉर्मी वेदर में भी नहीं गिरी, शी रिगेन्ड हर होप। जैसे ही उसका एटीट्यूड चेंज हुआ उसने वापस अपनी होप को अचीव किया। एंड टू लिव, उसने जैसे ही रीगेन किया उस होप को, become positive towards life, positive, thus positive attitude can make a big difference. तो बेटा इस तरह से आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आज आपकी वर्कशीट में टोटली सभी तरह से पूरे चैप्टर को कवर करने की कोशिश की गई है। आप इसको करने के बाद अपना एक बार चैप्टर ज़रूर पढ़िए, इंटेक्स क्वेश्चन ज़रूर करिए, वन और द अदर आप सारे क्वेश्चंस के आंसर बहुत इजीली कर पाएंगे, क्योंकि हर एस्पेक्ट को, चैप्टर के हर चीज़ को लेने की कोशिश की गई है इस वर्कशीट में। बहुत अच्छे से करने की ज़रूरत है। And keep learning and enjoying, stay blessed and healthy. बेटा सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए चैनल को, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, ताकि जैसे ही आप इसको सर्च करें आपके पास ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन आ जाए, आप समय पर अपना काम कर सकें। अब आज ही की वीडियो है लेकिन इतनी लेंथी थी, तो देखिए अभी तक सुबह के ग्यारह चालीस हो रहे हैं और अब ये ख़त्म हुआ है सारा टाइपिंग वर्क और सब। तो आपके पास अगर नोटिफिकेशन आएगा तो आप सेम टाइम पे अपना काम कर सकेंगे, इसलिए आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जैसे ही आपके पास नोटिफिकेशन आए आप अपने आप अपना काम समय पर पूरा कर सकें। Thank you, have a nice day.